हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके YouTube channel Siddharth online coaching में। और आज हमें पढ़ना है B.Sc सेकेंड ईयर अर्थात 3rd semester का Physics, और उसका जो पेपर का नाम है वो है Electromagnetic Theory या फिर इसे कहेंगे Electromagnetics. और उसका उसे चार यूनिट्स में डिवाइड किया गया। चार यूनिट्स में जो डिवाइड किया गया उसमें फर्स्ट यूनिट का नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। तो आज इसके इंट्रोडक्शन के साथ साथ और पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक का इंट्रोडक्शन, फिर इसमें हमें पढ़ना क्या क्या है, चार्ज कहाँ से जनरेट हुआ, कैसे इसका हिस्ट्री कहाँ से ये आया, ये सब बातें हमें जानना है। तो शुरू करें अगर इस पेपर का जिसका नाम है Electromagnetic Theory या फिर जिसे कहा जाएगा Electromagnetics. अगर इसके नाम की बात करें तो इंटरमीडिएट में भी आप थोड़ा बहुत इसे पढ़ के आए हैं। Electromagnetic theory, इलेक्ट्रो अर्थात इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रिक मतलब वह वैद्युत, विद्युत या वैद्युत, तो ये हो गया विद्युत से संबंधित। अब मैग्नेटिक, मैग्नेट अर्थात चुंबक, तो ये हो जाएगा चुंबकीय, तो इसे कह सकते हैं विद्युत चुंबकीय थियरी मतलब हो गया सिद्धांत। तो इस पेपर का नाम जो है वो लिख सकते हैं, हिंदी में आप पढ़ के आए होंगे, बस रिमाइंड के लिए हिंदी में इसे बता दे रहे हैं कि क्या नाम रहा होगा, विद्युत चुंबकीय, विद्युत चुंबकीय सिद्धांत, विद्युत चुंबकीय सिद्धांत। या फिर Electromagnetics की बात करें तो ये हो जाएगा वैद्युत चुंबकीय, या वही कहें तो विद्युत चुंबकीय, वैद्युत चुंबकीय या फिर विद्युत चुंबकीय। तो ये तो हो गया पेपर का नाम, पेपर का नाम हो गया Electromagnetic Theory या Electromagnetics. अब उसके बाद इसे चार यूनिट्स में डिवाइड किया गया, जिसमें फर्स्ट यूनिट का नाम है, Unit 1 का नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। इलेक्ट्रो अर्थात इलेक्ट्रो यानी इलेक्ट्रिक, वैद्युत, वैद्युत अर्थात जो है वो है आवेश ही है एक प्रकार से, कहेंगे इलेक्ट्रो को वैद्युत, तो वैद्युत या फिर कहें विद्युत, विद्युत, इलेक्ट्रो अर्थात हो गया विद्युत। और फिर दूसरा इसमें जो शब्द है ये दो चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, इलेक्ट्रो प्लस स्टैटिक्स, और स्टैटिक का अर्थ होता है रुका हुआ, तो कोई भी चीज़ जो रुका हुआ है तो रुका हुआ है तो उसे हिंदी में कहेंगे स्थितिकी, तो ये हो जाएगा विद्युत स्थितिकी, विद्युत स्थितिकी। तो ये हो गया विद्युत स्थितिकी। यूनिट एक का जो नाम है वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अर्थात विद्युत स्थितिकी। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक ये हो गया कोई विद्युत है और जिसका जो नाम है हिंदी में वो कहा गया विद्युत स्थितिकी, या फिर अगर इसे कहा जाए स्टैटिक्स और इलेक्ट्रो दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है। स्टैटिक को अगर पहले लिखा जाए तो स्टैटिक अर्थात हो गया रुका हुआ, इसे कहा जाता जा सकता है स्थिर, स्टैटिक का अर्थ हो गया रुका हुआ, इसे कहा जा सकता है स्थिर। इलेक्ट्रो का अर्थ है वैद्युत या वैद्युतिकी, तो ये हो जाएगा स्थिर वैद्युतिकी, स्थिर वैद्युतिकी, स्थिर वैद्युतिकी। तो इसे दो नामों से कहा जा सकता है, हिंदी में विद्युत स्थितिकी पढ़े होंगे या फिर स्थिर वैद्युतिकी पढ़े होंगे। और ये जो होता है वो होता है घर्षण की वजह से, फ्रिक्शन की वजह से। जब दो चीज़ों को आपस में रगड़ते हैं, दो ऑब्जेक्ट्स को आपस में रगड़ते हैं, तो उनमें होता है इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र, इलेक्ट्रॉनों का होता है स्थानांतरण। इलेक्ट्रॉन्स एक ऑब्जेक्ट से, एक वस्तु से निकलकर दूसरे वस्तु में चले जाते हैं। तो इस प्रकार से जब एक वस्तु से दूसरे वस्तु में जाएंगे तो एक वस्तु हो जाएगी ऋण आवेशित, एक वस्तु हो जाएगी धन आवेशित। तो इस प्रकार से जो ऋणात्मक आवेश, ऋणात्मक आवेश और धनात्मक आवेश दोनों में मिलेंगे। इसी का इतिहास हमें जानना है कि कैसे कैसे कौन कौन लोग इन बारों बारे में सबसे पहले बात किए और बताए हमें। तो इसका नाम या तो कह सकते हैं विद्युत स्थितिकी, या कह सकते हैं स्थिर वैद्युतिकी, या फिर इसे कहा जाता है घर्षण वैद्युतिकी, क्योंकि फ्रिक्शन भी इसमें होगा, घर्षण से ही वस्तुएं गर्म होंगी और होगा इलेक्ट्रॉन्स का स्थानांतरण, इलेक्ट्रॉनों का होगा उसमें, इलेक्ट्रॉनों का होगा उसमें स्थानांतरण, मतलब ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और जिसकी वजह से इसे कहा जाएगा घर्षण वैद्युतिकी, घर्षण वैद्युतिकी। तो ये किसी भी नाम से जाना जा सकता है। अब हमें हिंदी के नामों से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है, क्योंकि बीएससी में जो हमें पढ़ना है वो सब मटेरियल पढ़ना है अंग्रेजी में, तो इंग्लिश में ही इसे जानेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रो अर्थात विद्युत से संबंधित और स्टैटिक अर्थात रुका हुआ। तो जब कोई चार्ज, क्योंकि चार्ज जो है, चार्ज विद्युत की वजह ही है चार्ज, विद्युत अर्थात इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी कब जनरेट होगी? जब कोई चार्ज मूव करेगा किसी कंडक्टर में, चार्ज फ्लो करेगा, तो चार्ज फ्लो करेगा तो विद्युत जनरेट होगा, करंट जनरेट होगा। तो चार्ज से संबंधित है, चार्ज है, और स्टैटिक अर्थात है कोई चार्ज अब रेस्ट की कंडीशन में हो तो उसे कहेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक। अर्थात इसमें जो हमें अध्ययन करना है किसी भी रुके हुए चार्ज का, किसी भी स्टैटिक चार्ज का स्टडी किया जाएगा। तो विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हमें स्थिर आवेश का अध्ययन करना है, वही कहलाता है स्थिर वैद्युतिकी। अब इसी के बारे में हमें पढ़ना है कि चार्ज कहाँ से शुरू हुआ, चार्ज कैसे आया। तो अगर हम लोग डेली लाइफ की बात करें तो डेली लाइफ में हम देखते हैं जाड़े के दिनों में जब स्वेटर निकालते हैं और अंदर स्वेटर अगर पहले पहने हो और बॉडी के संपर्क में हो या फिर कोई ऊनी वस्त्र पहने हो, तो जब उसे निकालते हैं तो चट चट की आवाज़ आती है जब शर्ट या स्वेटर को निकालते हैं वो ऊनी वाले, तो उस चट चट की आवाज़ आती है या फिर उसे निकालने पे चिर्र की आवाज़ आती है। तो वो चार्ज की वजह से ही हुआ, क्योंकि बॉडी और वो फिर ऊनी वस्त्र जो है वो दोनों आपस में फ्रिक्शन कर रहे हैं। फ्रिक्शन करने की वजह से इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफ़र हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफ़र हो रहा है, जिनकी वजह से एक ऑब्जेक्ट जो है वो निगेटिवली चार्ज हो जा रहा है, दूसरा ऑब्जेक्ट जो है वो पॉजिटिवली चार्ज हो जा रहा है। तो इस हिसाब से दोनों में आवेशों का स्थानांतरण हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो रहा है, चार्जिंग हो रहा है वहाँ पे। ये डेली लाइफ का एग्जाम्पल है। और दूसरी चीज़, अगर किसी प्लास्टिक के पेन को या कंघे को बालों में रगड़ा जाए, सूखे बालों में रगड़ा जाए, रगड़ने के बाद जो उसे कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़ों के अगर पास लाया जाए तो वो कागज़ के टुकड़े उस पर कूद कूद के चिपकने लगते हैं, अर्थात उसमें कोई ना कोई अट्रैक्शन फोर्स आ गया। तो वो उस अट्रैक्शन फोर्स किस वजह से आया, वो अट्रैक्शन फोर्स, वो अट्रैक्शन फोर्स भी चार्ज की वजह से ही आया है। या फिर कोई व्यक्ति फाइबर की कुर्सी पे पैर दोनों ऊपर उठा के बैठा है और पीछे किसी भी कपड़े से, किसी भी गमछे से अगर उस पर धीरे-धीरे मारा जाए, मतलब फ्रिक्शन क्रिएट किया जाए, तो फ्रिक्शन क्रिएट करने की वजह से अब कोई जाकर जब उसे छुएगा नंगे पाँव या फिर वही कुर्सी पर से पैर नीचे रखे तो उसे हल्का सा झटका जैसा महसूस होगा। तो ये डेली लाइफ के एग्जाम्पल हैं। सबसे ज़्यादा यही है कि प्लास्टिक के कंघे को अगर बालों में, सूखे बालों में रगड़ा जाए और फिर कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़े को उसके पास लाएँ तो वो टुकड़े जो है वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। ये सब किन वजहों से हो पाता है? ये सब हो जाता है हो पाता है चार्ज यानी आवेश की वजह से ही। तो इन आवेशों की हिस्ट्री, आवेशों की उत्पत्ति के बारे में बात करें तो चलते हैं इसके पीछे कि क्या इसका इतिहास है, क्या इसकी हिस्ट्री है। तो <clears throat> Greek में एक वैज्ञानिक थे थेल्स, थेल्स नामक वैज्ञानिक थे, यूनान में थे और मिलेटस नामक स्थान पे इनका जन्म हुआ था। इनका जन्म जो हुआ था वो हुआ था मिलेटस नामक स्थान पे। तो एक दिन ये समुद्र के किनारे टहल रहे थे। तो जब समुद्र के किनारे टहल रहे थे और उस समुद्र का नाम था बाल्टिक, बाल्टिक नामक समुद्र के किनारे जब थेल्स जी टहल रहे थे, थेल्स नाम लिख दें इनका, थेल्स, ग्रीक, ग्रीक में मिलेटस नामक स्थान पर या माइलेटस लिखा होगा कहीं कहीं, ग्रीक में मिलेटस नामक स्थान पर, अब शहर है या राज्य है उसके स्थान पे बस यही लिख दिए कि मिलेटस नामक स्थान पे इनका जन्म हुआ था। मिलेटस नामक स्थान, मिलेटस स्थान हो गया या मिलेटस नामक स्थान, मिलेटस नामक स्थान पर।
ये यूनान के प्रथम दार्शनिक भी कहे जाते हैं। यूनान के प्रथम दार्शनिक, यूनान के प्रथम दार्शनिक और सात बुद्धिमानों में से एक व्यक्ति थे। कहें तो सात ऋषियों में से एक व्यक्ति थे या सात बुद्धिमानों में से एक थे, सात बुद्धिमानों में से एक। ये तो हो गया इनका परिचय। मिलेटस नामक स्थान पे यूनान के प्रथम दार्शनिक कौन हो गए? ये ये थेल्स जी हो गए। अब ये क्या हुआ, सुबह सुबह का माहौल है और ये सैर करने गए समुद्र के किनारे। किस समुद्र के किनारे? बाल्टिक नामक समुद्र के किनारे, बाल्टिक नामक समुद्र के किनारे, बाल्टिक नामक समुद्र के किनारे टहलने गए। तो बाल्टिक नामक समुद्र के किनारे जब ये टहलने गए तो उन्हें एक पीले कलर का पदार्थ, पीले रंग का एक पदार्थ मिला, पीले रंग का पदार्थ मिला और तुरंत ये इस प्रकार से उठा लिए। हम और आप होते तो इसे फेंक फाक के फिर समुद्र में वापस चले आते, लेकिन ये जो पीले रंग के पदार्थ को अपने घर ले आए तो और उसका नाम दिया गया अंबर, जिसका नाम दिया गया अंबर। जो पीले रंग का पदार्थ है उसका नाम था अंबर। येलोइश ब्राउन भी कहा जा सकता है या फिर केवल पीले रंग का पदार्थ कहा जा सकता है। इंटरमीडिएट तक की परीक्षाओं में आया रहा होगा या फिर कहीं भी आ भी सकता है, एक नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है कि अंबर का रंग क्या होता है, अंबर किस रंग का होता है, what is the colour of amber. तो अंबर एबोनाइट जो है इसके कलर की बात करें, इसके रंग की बात करें तो अंबर का जो कलर है वो होता है पीला या येलोइश ब्राउन कह सकते हैं। नहीं कि परीक्षा में बैठ गए और याद याद नहीं आ रहा है कि किस कलर का है, तो फिर गाना याद किए कि नीले नीले अंबर पे चांद जब आ जाए, तो अब उसके बाद तब कहें नीले नीले अंबर, नीला रंग पे टिक कर दिए तो वो बात गड़बड़ा जाएगी। अंबर का जो रंग था वो पदार्थ जो था वो था पीले रंग का, पीले रंग का अंबर का रंग जो है वो है पीला। तो पीले रंग का पदार्थ मिला, इसे ये लेके आए अपने घर। और घर ले आए तो सामान्य व्यक्ति फिर इसे रख देता सजावट के तौर पे, या तो वही फेंक कर आता या दूसरा चीज़ इसे ला देता तो टेबल वेबल पे बढ़िया से इसे रख देता। लेकिन इन्होंने फिर एक खुराफाती काम किया कि इसे इन्होंने रगड़ा बिल्ली की खाल से, इसे इन्होंने रगड़ा बिल्ली की खाल से, बिल्ली की खाल से।
तो अब जब अंबर को बिल्ली की खाल से रगड़ा गया तो क्या हुआ, तो क्या घटना घटेगी? तो सामान्यतः तो घटना देखने वालों के लिए सामान्य जिनकी आंखें हैं उन्हें यही दिखेगा कि बिल्ली म्याऊं म्याऊं बोल के भागने लगी होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। जो हुआ था, जो ये अंबर में परिवर्तन हुआ, अगर उसकी बात करें तो अंबर को जब बिल्ली की खाल से रगड़ा गया तो ये अंबर जो है वो हो गया आवेशित। और यहाँ से थेल्स जी ने ये जो खोजा, वहाँ से ये बात समझ में आई कि बिल्ली की खाल से जब अंबर को रगड़ा गया तो अंबर नामक जो पदार्थ है वो आवेशित हो गया। तो यहाँ तक तो बात थेल्स ने की। थेल्स नामक जो दार्शनिक थे वो घूम रहे थे समुद्र के किनारे, बाल्टिक नामक समुद्र के किनारे, और उन्हें एक पीले रंग का पदार्थ मिला। पीले रंग के पदार्थ का नाम अंबर था और इस अंबर को बिल्ली की खाल से जब इन्होंने रगड़ा, रब किया तो ये जो अंबर है वो हो जा रहा है आवेशित। और ये जो थेल्स की कहानी है वो है 625 ईसा पूर्व की, 625 ईसा पूर्व। तो ईसा पूर्व यानी ईसा मसीह का जन्म दिवस, उससे 625 साल पहले की बात करें तो इस समय चल रहा है 2022। तो 2022 साल ये और 625 साल ये, सब मिला के अगर देखें तो छब्बीस सौ सैंतालीस साल पहले की बात है। तो छब्बीस सौ सैंतालीस साल पहले क्या हुआ कि थेल्स नामक व्यक्ति जो है, दार्शनिक जो है, वो समुद्र के किनारे, बाल्टिक नामक समुद्र के किनारे घूम रहे थे और उन्हें एक पीले रंग का पदार्थ मिला जिसका नाम था अंबर। इसे इन्होंने बिल्ली की खाल से रगड़ा। अब बिल्ली की खाल से रगड़ा तो ये अंबर जो है वो आवेशित हो गया। तो उन्होंने क्या निष्कर्ष दिया? निष्कर्ष ये दिया, कंक्लूड ये किया कि जब अंबर को बिल्ली की खाल से रगड़ा जाएगा तो ये जो अंबर है वो हो जाएगा आवेशित। तो एक ही ये पदार्थ था। अब उसके बाद इसके बहुत दिनों बाद लगभग 1600 ईस्वी में, इस समय की बात आ गई, जैसे 2022 ईस्वी चल रहा है वैसे ही 1600 ईस्वी में इंग्लैंड में इंग्लैंड में एक घटना घटी। एलिजाबेथ के एक एलिजाबेथ के दरबार में एक व्यक्ति थे जिन्हें डॉक्टर कहा जाता है या फिर कहीं-कहीं इंजीनियर भी कहा जाता है। ये थे Dr William Gilbert. William Gilbert ने 1600 ईस्वी में इस बात के आगे एक और बात बढ़ाई कि अंबर ही नहीं कई सारे पदार्थ हैं जिन्हें अगर रगड़ा जाए तो वे आवेशित हो जा रहे हैं। तो 1600 ईस्वी की बात है, अर्थात 625 साल ये हो गया, इसके बाद 1600 साल 1600 ईस्वी में ये घटना घटी। एलिजाबेथ के दरबार में एक व्यक्ति थे Dr William Gilbert. तो 1600 साल तो ये हो गए, इससे पहले 600 लगभग ये साल, तो लगभग 2200 साल बाद ये घटना घटी 1600 में। तो 1600 में इन्होंने बताया कि अंबर ही एकमात्र ऐसा पदार्थ नहीं है जिसे रगड़ने पे ये आवेशित हो जा रहा है, और भी अन्य पदार्थ हैं जिन्हें अगर रगड़ा जाए तो वो भी आवेशित हो जाते हैं।
तो 1600 ईस्वी में इंग्लैंड में एलिजाबेथ के दरबार में, तो इसे भी लिख दें इस बात का। तो अब थेल्स के बारे में हम लोग समझ गए कि थेल्स जी ने समुद्र के किनारे एक पदार्थ पाया अंबर, और उसे बिल्ली की खाल से रगड़ा तो वो आवेशित होने लगा। तो उन इन्होंने केवल अंबर के बारे में ही बताया, लेकिन इसके लगभग 2200 साल बाद, 2200 साल बाद इंग्लैंड में, इंग्लैंड में 1600 ईस्वी में, इंग्लैंड में 1600 ईस्वी में, 1600 ईस्वी में कब, एलिजाबेथ के दरबार में, एलिजाबेथ। तो यहाँ पे क्या थे, चिकित्सक थे doctor William Gilbert, doctor William Gilbert, doctor William Gilbert. इन्होंने एक बुक भी लिखी थी, एक पुस्तक लिखी थी। बुक का नाम है, किताब का जो नाम है वो है डी मैग्नेट, डी मैग्नेट। इस किताब में इन्होंने क्या जिक्र किया, इस किताब में इन्होंने ये बात बताया कि अंबर को अगर बिल्ली के खाल से रगड़ा जाए तो वो तो आवेशित हो ही जाता है, लेकिन कुछ और भी पदार्थ हैं, कुछ और भी पदार्थ हैं जिन्हें अन्य पदार्थों से रगड़ने पर वो भी आवे आवेशित हो जा रहे हैं, जैसे प्लास्टिक है, कांच है, शीशा है। इन सब चीज़ों को अगर आपस में रगड़ा जाए या किन्हीं और पदार्थों से रगड़ा जाए तो वो सब भी आवेशित हो जा रहे हैं। तो इन्होंने बताया कि अंबर तो एक पदार्थ है, इन्होंने जो थेल्स ने अंबर बताया था उसके आगे इस बात को बढ़ाया, किसमें, अपनी बुक डी मैग्नेटो में। इसके कारण ही ये चर्चित व्यक्ति रहे, इन्हीं के कारण इसे इन्हें जाना भी जाता है Dr William Gilbert को, Dr William Gilbert को। तो इन्होंने बताया कि अंबर के अलावा भी कुछ और पदार्थ हैं। अंबर के अलावा कौन-कौन है, अंबर तो है ही, अंबर के अलावा भी कुछ हैं, जैसे लाख है, प्लास्टिक है, प्लास्टिक, कांच, शीशा, लाख, इन चीज़ों को भी अगर रगड़ा जाए तो ये सब भी आवेशित हो जा रहे हैं। तो ये सब भी आवेशित हो जा रहे हैं। तो लगभग 2200 साल बाद 1600 ईस्वी में इन्होंने थेल्स की बात को ही आगे बढ़ाया और बताया कि अंबर तो है ही जो आवेशित हो जा रहा है बिल्ली की खाल से रगड़ने पे, कुछ और पदार्थ भी हैं जिन्हें अगर रगड़ा जाए तो वो सब भी आवेशित हो जा रहे हैं। अब उसके बाद इन्होंने अपनी इस बात को, अब क्या हो जा रहा है, दो चीज़ों को अगर आपस में रगड़ा जा रहा है, दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जा रहा है, इन चीज़ों को भी किसी न किसी चीज़ से रगड़ेंगे। तो जब दो चीज़ों को आपस में रगड़ा जा रहा है तो आपस में रगड़ने पर इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो गर्म हो जा रहे हैं, वो वस्तुएं गर्म हो जा रही हैं, गर्म हो जा रही हैं तो उसे मिल जा रही है एनर्जी। एनर्जी मिलने के बाद वो कर रहा है अपने स्थान से स्थानांतरण, वो ट्रांसफ़र कर रहा है वहाँ से, एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन पहुँच जा रहे हैं दूसरे वस्तु पे। इस बात को हम लोग समझें यहाँ से। तो इस प्रकार से <clears throat> इन्होंने क्या कहा, अगर हम शुरू अपने हिसाब से समझें जो अभी तक हम जानते हैं कि ये है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में होते हैं न्यूट्रॉन्स प्लस प्रोटॉन्स, ये हो गया धनात्मक आवेशित पॉजिटिवली चार्ज, न्यूट्रॉन्स जो न्यूट्रल है और प्रोटॉन्स जो है वो पॉजिटिव। इलेक्ट्रॉन्स इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं किसी भी ऑब्जेक्ट में। तो अगर ये इस प्रकार से अगर इन्हें रगड़ा जाए तो इलेक्ट्रॉन्स को मिलेगी एनर्जी, इलेक्ट्रॉन्स को मिलेगी एनर्जी, तो ये मूव कर जाएगा दूसरे ऑब्जेक्ट पे। तो दूसरे ऑब्जेक्ट पे जब इसकी एनर्जी मूव करेगी तो ये इस जो यहाँ जो चक्कर लगा रहा है इस ऑर्बिट से, इस ऑर्बिट से बाहर चला गया, उस पर पहुंच गया। अब ये ऑब्जेक्ट जैसा भी हो, अब न्यूट्रल था तो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा, ये जहाँ पहुंचेगा वहाँ निगेटिवली चार्ज हो जाएगा। इन्होंने क्या बताया, इन्होंने भी वही चीज़ बताई कि जब दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जा रहा है, आपस में रगड़ने पर एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं और दूसरे वस्तु पे इलेक्ट्रॉन पहुंच रहे हैं। जिस वस्तु यहाँ दिखाया गया ये ऑब्जेक्ट वन हो गया, ये वस्तु एक हो गई, और इस वस्तु से इलेक्ट्रॉन इस वस्तु पर आ रहा है। कौन बताया ये बताया विलियम गिलबर्ट। इन्होंने क्या बताया कि जब दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जाएगा तो रगड़ने पे वो गर्म होंगी, गर्म होंगी तो इलेक्ट्रॉन का होगा स्थानांतरण, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। इलेक्ट्रॉन स्थानांतरित होकर अर्थात ट्रांसफर होकर इस ऑब्जेक्ट एक से पहली वस्तु से दूसरी वस्तु में अगर जा रहे हैं तो अगर पहली वस्तु से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, जो वस्तु इलेक्ट्रॉन दे रही है उसे कहा जाएगा विट्रियस, उसे कहा जाएगा विट्रियस। जो वस्तु इलेक्ट्रॉन दे रही है उसे कहा जाएगा विट्रियस। और दूसरी वस्तु जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रही है, एक्सेप्ट कर रही है, उसे कहा जाएगा रेजिनस, उसे कहा जाएगा रेजिनस। ये सब जो कमाई थी, ये सब जो बातें थी, ये सब जो रिसर्च था वो था Dr William Gilbert का, जिसका जिक्र उन्होंने किया अपनी किताब में जो फेमस बुक है जिसका नाम है डी मैग्नेट। इसमें या डी मैग्नेटो भी कहीं कहीं लिखा होगा, कहा जाता है। इन्होंने बताया कि अंबर तो है ही जो आवेशित हो जा रहा है, बाकी भी और पदार्थ हैं जो आपस में रगड़ने पे आपस में प्लास्टिक, तो जिन्हें आपस में रगड़ने पे क्या हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो रहा है और वो हो जा रहे हैं आवेशित। तो उन्होंने बताया कि दो वस्तुओं को जब रगड़ा जाएगा तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होगा, स्थानांतरण होगा। जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उसे कहा जाएगा विट्रियस, और जिस वस्तु पे इलेक्ट्रॉन पहुंचेंगे उन्हें कहा जाएगा रेजिनस। अब इसके बाद एक अमेरिकन वैज्ञानिक फिर आए 1750 ईस्वी में, 1750 ईस्वी में अमेरिकन वैज्ञानिक, अमेरिका में अमेरिकन वैज्ञानिक थे Benjamin Franklin, जिनका नाम है Benjamin Franklin, Benjamin Franklin, ये आ गए Benjamin Franklin. Benjamin Franklin ने क्या किया कि बात सब आप लोगों ने जो बताई वो एकदम सही है। सही है क्या है कि जब दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जाएगा, जब दो वस्तुओं को आपस में रगड़ेंगे तो एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन दूसरे वस्तु में जाएंगे। तो जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन जाएंगे, मान लिया गया ये ऑब्जेक्ट वन है और दूसरे में जिसमें पहुंचे हैं वो ऑब्जेक्ट हो गया टू, तो जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, जिसमें इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उसमें हो जाएगी इलेक्ट्रॉन की कमी, उसे कहा जाएगा धन आवेशित। क्या कहा जाएगा? उसे कहा जाएगा धन आवेशित। और जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा उसे कहेंगे ऋणावेशित, ऋणावेशित। तो जो धनावेशित है उसे कहेंगे positively charged, positively charged body, और जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है उसे कहेंगे negatively charged body, negatively charged body. दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जा रहा है, रगड़ने की वजह से उन्हें एनर्जी मिल रही है। यहाँ पर भी अगर देखा जाए तो किसी भी वस्तु को अगर रगड़ा जाएगा तो उसे एनर्जी मिलेगी, तो एनर्जी मिलने से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो रहा है। ये बात विलियम गिलबर्ट ने बताई कि दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जाएगा तो एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकल के दूसरे वस्तु में जाएंगे, जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उसे कहेंगे विट्रियस, और जिस वस्तु में इलेक्ट्रॉन पहुंचेंगे उसे कहा जाएगा रेजिनस। इनके भी सोलह सौ ईस्वी में इन्होंने ये बात कही। लगभग डेढ़ सौ साल बाद अमेरिकन वैज्ञानिक Benjamin Franklin आए और इन्होंने सब इनका क्रेडिट ले लिया। अब इनका कहीं जिक्र ही नहीं है, न तो विट्रियस का जिक्र है न तो रेजिनस का जिक्र है। और सब बात कहा जाता है कि जो ऑब्जेक्ट इलेक्ट्रॉन देता है उसे कहा जाता है धन आवेशित, पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी, और जो ऑब्जेक्ट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, रिसीव करता है, ग्रहण करता है, उसे कहा जाता है ऋण आवेशित। इलेक्ट्रॉन्स का उस पर इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बढ़ जाती है, उसे कहा जाता है ऋण आवेशित या फिर नेगेटिवली चार्ज्ड बॉडी। तो पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी मिल गया, दूसरा हो गया नेगेटिवली चार्ज्ड बॉडी। अब अगर ये मिला कैसे, मिला कैसे, इसके लिए एक ग्लास रॉड लिया जाएगा। ग्लास रॉड को अगर रगड़ा जाए सिल्क से, तो सिल्क से जब ग्लास रॉड को रगड़ा जाता है तो ग्लास रॉड पे आ जाते हैं पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि उससे इलेक्ट्रॉन मूव करके आ जाते हैं सिल्क में। सिल्क हो जाता है नेगेटिवली चार्ज और ग्लास रॉड हो जाता है पॉजिटिवली चार्ज। दूसरा, एबोनाइट को अगर रगड़ा जाए कैट्स फर से तो एबोनाइट हो जाता है नेगेटिवली चार्ज और कैट्स फर हो जाता है पॉजिटिवली चार्ज्ड। इस प्रकार हमें मिल गए दो प्रकार के charge, positive charge, negative charge. अब पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज रहेंगे तो इनमें होगा रिपल्सन। रिपल्सन दोनों एक दूसरे को रिपल करेंगे, दोनों एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। और अगर एक पॉजिटिव है एक निगेटिव है, अर्थात अनलाइक चार्ज हैं, डिसिमिलर चार्ज हैं, अलग अलग प्रकार के चार्ज हैं, तो वो दोनों करेंगे एक दूसरे को अट्रैक्ट, आकर्षित। तो पॉजिटिव डिफरेंट चार्जेस में अट्रैक्शन होगा और सिमिलर चार्जेस में रिपल्सन होगा। फिर उसकी और क्वांटिटीज़, चार्ज की यूनिट क्या है, चार्ज का सिंबल क्या है, चार्ज स्केलर है या फिर वेक्टर क्वांटिटी है, इन सब के बारे में एक वीडियो में हम लोग जिसका नाम रहेगा केवल चार्ज, उसमें पढ़ेंगे। अब क्या होगा कि अब इस लेक्चर के बाद जो वीडियो आएगा चार्ज से स्टार्ट होगा। चार्ज कैसे पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, उन उन सब के बिहेवियर क्या है, इन सब के बारे में हम लोग शुरू से पढ़ेंगे। तो वहाँ से आपका सिलेबस स्टार्ट होगा और आपको डेली पेन और कॉपी लेके बैठना है ताकि जो जो पढ़ाया जाए वो आप नोट्स बनाते रहें। इसका पीडीएफ अवेलेबल करा दिया जाएगा, लेकिन आप अगर खुद का नोट्स बनाते हैं तो वो बहुत अच्छी बात रहेगी। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thanks for watching.